महाराष्ट्र के युवा सरपंच का ये अनोखा वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। महाराष्ट्र के इस सरपंच से एक सरकारी अधिकारी ने रिश्वत मांग ली। उस युवा सरपंच ने रिक्वेस्ट की थी कि उनके गांव में कुआं खोद दिया जाए और कुआं खोदने के लिए रिश्वत मांगी गई दो लाख रुपए। इस गुस्से में युवा सरपंच ने सरकारी अधिकारी के दफ्तर के बाहर दो लाख रुपए की नोटों की गड्डी को उड़ा डाला। कितना दुख रहा होगा, कितना क्रोध रहा होगा इस युवा सरपंच के मन में कि उसने ये किया। भ्रष्टाचार हो रहा है, खुल के हो रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के संरक्षण में हो रहा है। आप सबको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब ज़रूर।